Hello guys, welcome to Bhautik classes. मैं दीपक सैनी स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में। गाइस, हमने पिछले कुछ वीडियो में exercise 13.1 के सभी क्वेश्चन को सॉल्व किया है। exercise 13.1 में हमने फिगर्स के Surface Areas के साथ डील की थी। अब वीडियोस में exercise 13.2 में फिगर्स की वॉल्यूम के साथ डील करेंगे। ओके, हमें कुछ फिगर्स की वॉल्यूम के बारे में पता होना चाहिए, जैसे क्यूब ऑफ वॉल्यूम क्या होती है, साइड का क्यूब होती है, क्यूबॉइड की वॉल्यूम क्या होती है, एल बी एच, सिलेंडर की वॉल्यूम क्या होती है, पाई आर स्क्वायर एच होती है, कॉन की वॉल्यूम क्या होती है, one by three pi r square h होती है, स्फीयर की volume four by three pi r cube होती है, हेमिस्फीयर की वॉल्यूम क्या होती है, two by three pi r cube होती है। इन सभी फिगर्स के बारे में हमने डिटेल वीडियो में देखा है कि ये फॉर्मूले जितने भी मैंने आपको बताए कहाँ से आए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख लेना। चलिए अब स्टार्ट करते हैं exercise 13.2। इसका पहला क्वेश्चन क्या कहता है, a solid is in the shape of a cone standing on a hemisphere with both their radii being equal to 1 centimetre and the height of the cone is equal to its radius. Find the volume of the solid in terms of pi. देखिएगा, सबसे पहले आपको क्या फाइंड करना है। सबसे पहले तो आप एक हेमिस्फीयर बना लो, क्योंकि हेमिस्फीयर के ऊपर क्या रखा हुआ है बच्चों, कोन रखा हुआ है। ठीक है, तो हेमिस्फीयर बना लेते हैं। ये हो गया आपका हेमिस्फीयर। इसके ऊपर क्या रखा है, कोन। ये हमने कोन बना लिया। ठीक है, और वो ये कह रहा है कि जो आपने कोन बनाया है और जो आपके ऊपर, जो आपका एक हेमिस्फीयर दे रखा है, जो कोन दे रखा है, इनकी जो रेडियस है ना वो दोनों की क्या है, इक्वल है टू 1 सेंटीमीटर। यानी यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है, यानी जो रेडियस है वो कितनी गिवन है आपको, 1 सेंटीमीटर गिवन है। ठीक है, इसके बाद क्या था, height of the cone is equal to its radius. तो यानी जितनी रेडियस है इतनी हाइट है, यानी कोन की हाइट कितनी हो जाएगी, यहाँ से लेकर यहाँ तक की हाइट भी कितनी हो गई, 1 सेंटीमीटर। क्लियर है। इसके बाद आपसे क्या था, find the volume of the solid in terms of pi. Pi की टर्म्स में आपको वैल्यू बतानी है। एक बार बताइएगा, जितना हेमिस्फीयर की रेडियस होती है उतनी ही डेप्थ होती है, तो यहाँ से यहाँ तक की जो ये हो जाएगा, ये भी कितना हो गया, 1 सेंटीमीटर हो गया। आपसे पूरे स्ट्रक्चर की क्या पूछा जाता है कि वॉल्यूम बतानी है कि वॉल्यूम कितनी होगी। तो हम लोगों को पता है ये कोन है, तो कोन की वॉल्यूम कितनी होती है, क्या पढ़ा था हमने, one by three pi r square h. ठीक है, और ये हेमिस्फीयर है, हेमिस्फीयर की वॉल्यूम क्या पढ़ी हमने, ये पढ़ी हमने two by three pi r cube. Clear है, यस और नो। अगर मैं टोटल वॉल्यूम आपसे फाइंड करने के लिए बोलूँ तो क्या होगा, total volume टोटल वॉल्यूम क्या बोलोगे कि sir volume of the cone plus volume of the hemisphere निकल जाएगी टोटल वॉल्यूम। तो लगाइएगा फॉर्मूला, यानी volume of cone plus volume of hemisphere, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में लिखा है, समझ जाना। तो वॉल्यूम ऑफ कोन आपने क्या पढ़ा है, one by three pi r square h, और वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है, two by three pi r cube, यही लिखा है। देखो क्या होगा, वैल्यूज रख दीजिए, one by three, one by three pi तो एज इट इज़, क्योंकि पाई में ही आपको आंसर बताना है। कोन की रेडियस कितनी है, वन सेंटीमीटर, वन का स्क्वायर, हाइट कितनी है one, plus two by three pi as it is, और रेडियस कितनी है, जो रेडियस आपकी कोन की थी वही आपकी हेमिस्फीयर की है, तो वन आ जाएगा, वन का क्यूब। आपको पता है one by three pi, one का स्क्वायर करेंगे तो वन, वन तो वन है ही है, वन की मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ही आ जाना है, प्लस टू बाई थ्री और ये हो जाएगा वन का क्यूब करेंगे तो वन, ठीक है। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हो, एलसीएम ले सकते हो, एलसीएम ले लो, एलसीएम में आ गया आपका थ्री, तो क्या होगा, ये हो जाएगा पाई प्लस टू पाई, ठीक है। तो कितना हो गया, three pi by two pi और pi, three pi by three, three से थ्री कैंसिल हो गया, तो आंसर कितना आ जाता है आपका पाई। यूनिट क्या रखोगे, आपको रेडियस जो दे और हाइट दे रखी थी ये सेंटीमीटर में दी है, और वॉल्यूम फाइंड कर रहे हो तो सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा, क्या आ जाएगा, सेंटीमीटर क्यूब। ये आपका पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाता है, ठीक है बच्चों, थैंक यू।